नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, बाजार चाहे कहीं भी गया हो, चाहे गिरावट आई हो या ना आई हो, लेकिन एक शेयर था आज जो पूरी तरीके से आउट परफॉर्म कर रहा था मार्केट को, जिसका नाम है Yes Bank. पाँच परसेंट की तेजी के साथ ये शेयर क्लोजिंग देता हुआ दिखा है इक्कीस रुपये तीस पैसे के भाव पर, और आज शेयर ने इक्कीस रुपये पिचासी पैसे का हाई लगाया। और वॉल्यूम्स पे जरा नज़र डालिए आप, एवरेज वॉल्यूम जहां पे बीते पांच ट्रेडिंग सेशंस के बीस करोड़ हैं, उसके सामने आज अठहत्तर, अठहत्तर करोड़ वॉल्यूम्स ट्रेड हुए हैं, यानी ऑलमोस्ट फोर टाइम्स ज़्यादा एवरेज वॉल्यूम्स से ट्रेड होते हुए दिखे हैं आज के सेशन में। अब ऐसा क्या हुआ अचानक जो वॉल्यूम इतने हैवी आए हैं, तो चलिए ये भी समझ लेते हैं। लेकिन उससे पहले Yes Bank के स्टॉक की बात की जाए तो ये शेयर आपको याद होगा वारंट एंड जब इस स्टॉक ने वारंट जब जारी करे थे, जब राइट इशू आया था, तो अभी मैंने आप सभी के साथ कहा था कि अब इस शेयर के लिए चौदह रुपये अस्सी पैसे एक ऐसा बेस बन जाएगा जो ये नहीं तोड़ेगा। पंद्रह रुपये पचास पैसे, चौदह रुपये अस्सी पैसे इसके ऊपर ही ट्रेड करेगा। जहां भी आपको सोलह रुपये के करीब मिलता है आप ज़रूर लीजिएगा। एंड उसके बाद इस स्टॉक ने मुड़ के देखा नहीं है पीछे। इस शेयर की बात की जाए तो ये बैंक जो है पूरी ख़त्म हो गई थी, आप सभी को पता होगा। इसने लॉक इन पीरियड में अपने शेयर्स को निवेशकों से कहा पैसा लगाने को तीन साल के, जहां भारत की सारी बैंकों ने ऑलमोस्ट इस कंपनी को बचाया, इस बैंक को बचाया, क्योंकि आरबीआई ने कहा था। तो तीन साल कंप्लीट होने के बाद सबके वो दस रुपए के भाव पे जो शेयर्स खरीदे गए थे ना चाहते हुए भी, उसने ऑलमोस्ट अठारह रुपए का भाव देखा, यानी तीन साल में सत्तर अस्सी परसेंट के रिटर्न्स, तो बढ़िया पैसा बनाया और आज ये इक्कीस रुपए पे आके खड़ा हो गया है। अब डिटेल शेयर करता हूं कि हुआ क्या है। Yes Bank share soars seven percent after lender invites bids for sale of NPA four thousand two hundred thirty four crore. चार हज़ार दो सौ बत्तीस करोड़ के NPA सेल के लिए जब बिड लगाई गई, इनवाइट करा बिडर्स के, तो ये स्टॉक भागता हुआ दिखा है। अब डिटेल में आपको समझाता हूं, पहले पूरी हेडलाइन पढ़ लेते हैं। The private sector lender has invited bids for sale of stressed loan by December eighteen. Share of Yes Bank jumped seven percent to hit day's high of twenty-one point six eight per share on December twelve as the private sector lender eyes buyer for its corporate and retail loans with outstanding debt of चार हज़ार दो सौ चौंतीस करोड़, four thousand two thirty four crore rupees. In the past one month, the stock of Yes Bank has surged over seventeen percent against seven percent rise in the benchmark Sensex. According to the notice, Yes Bank has invited EOI expression of interest for proposed sale of non-performing assets जो NPA हैं, Worth rupees 4,234 crore. The bids have been invited to determine anchor bids for stressed asset sale, all of which will be offered on an upfront 100% cash, cash basis. Cash basis. Around 8 companies turned NPAs between September 2019 and June 2022. These included Kata, Katerra India, Indrajit Power, ATS Real Worth, ATS Infrastructure, ATS Real, uh, Worth, ATS Township, Umritha Infrastructure Development and UK. अब शॉर्ट में समझते हैं कि पूरी खबर है क्या। देखिए, खबर यह है कि कंपनी के जो NPA थे उसको बेचने के लिए कंपनी ने लोगों से, बिडर्स को एक EOI बताया, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दिखाया कि मैं अपने NPA जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हो चुके हैं। देखिए, एक बैंक है, जब पैसे बांटती है, ऑब्वियस है अलग-अलग लोगों को उसने पैसे दिए, मान के चलो सारे लोगों को 100 रुपये दिए उसने। अब 100 में से 10 रुपये ऐसे हैं जो वो बैंक वापस नहीं ले पा रही, वो NPA में जा रहा है, वो बंदा गलत निकल गया, फ्रॉडिया निकल गया एक तरीके से। अब ये सौ दस रुपये जो हैं, ऐसा तो है नहीं कि अगर बंदा वापस नहीं कर रहा तो उसे फोर्सफुली नहीं लिया जाता। आप जब किसी से लोन ले लो गलती से और आप वापस ना करो तो आपको पता है कि कैसे कैसी कॉल आना शुरू होती है थोड़े दिनों बाद, जब लोन बहुत पुराना हो जाता है, बहुत गंदी गंदी तरीके से बात करी जाती है। तो वो NPA bank क्या करती है, ये ARC companies को बेच देती है। सौ रु-, जैसे 10 रुपये नहीं आ रहे मेरे पास, तो मैंने 10 रुपये की चीज़ NPA को मात्र 2 रुपये में बेच दी। अब एन, जो ARC वाले हैं, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, वो चाहे तो पूरे 10 रुपये वसूल कर लें, और अगर कुछ वसूल नहीं कर पाए तो मेरा तो 2 रुपये में बिक गया भाई, मैं तो कुछ भी नहीं ले पा रहा था तो 2 रुपये मिल गए मुझे। तो ये होता है ARC का काम, वो अपने तरीके से पैसे निकालते हैं, वसूली वाले होते हैं एक तरीके से। तो वही कंपनी ने कहा। आगे बात करें, why investor should exercise caution after the recent rally. The private sector lender है invited bids for sale of stressed loan by December 18। देखा जाए तो सॉरी गाइस, देखा जाए तो यहाँ भी निवेश किया जा सकता है क्या? तो थोड़ा सा मेरे को लगता है यहाँ तो निवेश मत कीजिए, डेफिनेटली स्टॉक में 18 रुपीज़ के पास ले सकते हो। और अगर आप यहाँ भी लेते हो तो मैं आपके साथ एक स्टॉप लॉस शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि कभी कभार क्या होता है चीज़ें वापस नहीं आती हैं और ये जा रहा है ऊपर मुझे लग रहा है, तो आपका एक छोटा सा स्टॉप लॉस दूंगा मैं, वो होगा 20 रुपये 30 पैसे का, 1 रुपये का या पाँच रुप-, पाँच परसेंट का हो गया स्टॉप लॉस डायरेक्टली। इस स्टॉप लॉस के साथ अगर आपके पास पोजीशन है उसे होल्ड कीजिए, नहीं है फ्रेश लेना चाहते हो तो ले लीजिए। और ऊपर में आपके लिए 24 और फर्दर टारगेट्स की बात करेंगे जब ऊपर आ जाएगा तो। 1 रुपये का मात्र स्टॉप लॉस है। होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। Thank You So Much For Watching This Video. Have a great day guys.